Hello friends, welcome to Bliss World. This is Aparna और मैं लौट आई हूँ और एक टैरो रीडिंग वीडियो के साथ। आज का टॉपिक होने वाला है your past, present and future regarding your love life. तो आज हम बात करने वाले हैं आपके लव लाइफ के बारे में। लव लाइफ के बारे में आपका पास्ट जो है, प्रेजेंट है और फ्यूचर, इन तीनों चीज़ों के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आपको समझ में आएगा इस रिलेशनशिप को ज़्यादा एक्सप्लोर करने से पहले आपको फ्यूचर के बारे में थोड़ी बहुत आइडिया आ जाएगी। I hope you are excited for this video as excited as I am. So start करते हैं वीडियो के साथ। अगर आपने मेरे पिछले कुछ वीडियोस को मिस कर दिया है तो वो सारे वीडियोस मैंने यहाँ पे आई बटन में डाल दिए हैं, आप ज़रूर चेकआउट कीजिए। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाती हूँ मैं। साथ ही मेरे चैनल को Subscribe कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिए ताकि आप नेक्स्ट वीडियोस जो मैं डालूँ उनको आप मिस ना करें। और अगर आपको ये वीडियो रेजोनेट हो तो ज़रूर Like कीजिए। साथ ही कमेंट बॉक्स में जाके मुझे कमेंट करके सजेस्ट कीजिए कि आप कौन से वीडियोस देखना चाहेंगे, किस तरह के वीडियोस देखना चाहेंगे। सजेशंस दीजिए, मैं ज़रूर उस आ, सारे कमेंट्स में पढ़ती हूँ और मैं ज़रूर आपको आपके वीडियो पे वीडियो आपके टॉपिक पे वीडियो बनाऊँगी। So let's start with the reading. Again मैं शुरू करने से पहले बता देना चाहती हूँ, ये जनरल रीडिंग है तो it may और it may not resonate to you. साथ ही ये टाइमलेस रीडिंग है, आपको जब आप जब ये वीडियो देख रहे हैं उस टाइम के लिए ये वीडियो बना है तो उसका इसकी कोई टाइम लिमिट नहीं है। जब ये वीडियो आप तक पहुंच रहा है वो वीडियो एक कारण की वजह से आपके पास पहुंच रहा है। सो, वो टाइम सही टाइम है, ये टाइमलेस रीडिंग है। डेट और टाइम जब डाला है मैंने ये वीडियो उस पर मत जाइए। Again sorry for all the voices that are coming. हमारे पड़ोसी जो है बहुत ही ज़्यादा एक्टिव हैं, so just bear with me guys, I am really sorry for all the noises. चार स्टोन्स है आपके सामने, चार में से कोई एक स्टोन को आपको पिक करना है। अगेन आप उस स्टोन से रेजोनेट नहीं हुए, उस पाइल से रेजोनेट नहीं हुए, you can come back to this point of the video और आप रीडिंग वापस से स्टार्ट कर सकते हैं, no issue with that. So first जो है वो AMAZONITE है। अगर आपको इस स्टोन से कनेक्शन फील हो रहा है तो आप ये स्टोन चूज़ कर सकते हैं। नीचे TIMESTAMPS में मैंने टाइम दे रखा है कब ये कौन सा पाइल कब शुरू होगा, सो आपको आप वो वीडियो स्किप करके वहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। सेकंड है HEMATITE, थर्ड है TIGER'S EYE एंड फोर्थ है HOWLITE.
So let's start with the reading जिन्होंने AMAZONITE चूज़ किया था। सो गाइस स्टार्ट करते हैं जिन्होंने AMAZONITE चूज़ किया था उनसे। देखते हैं कि आपके लिए क्या past present and future आ रहा है। Strength, Hanged Man, Eight of Cups, Nine of Cups, Hierophant, King of Swords, King of Cups, Four of Swords, Eight of Cups. Okay, start करते हैं आपकी रीडिंग के साथ। दिखाई दे रहा है कि पास्ट में मुझे लगता है कि आप ऐसे टाइम पे अपने पार्टनर से मिले हो जहाँ पे आप रिलेशनशिप के लिए रेडी नहीं थे, ऐसा दिखाई दे रहा है। सो, आपको eight of cups, eight of hearts दोनों uh, दोनों चीज़ें आई हैं। सो, दिखाई देता है कि आप या तो फिर अपने एक्स के साथ जो रिलेशनशिप था उससे आप अभी अभी बाहर निकले थे, uh, जिसकी वजह से आप कम्प्लीटली हील्ड नहीं थे। आप चाहते थे कि इस रिलेशनशिप को और थोड़ा टाइम दे आप, आ, पर मतलब एक अकेले सिंगल रहने के लिए आप थोड़ा और टाइम चाहते थे और आपने रश आउट किया इस रिलेशनशिप को लेकर। या फिर हो सकता है कि वो आपके पार्टनर जो थे वो तैयार नहीं थे इस रिलेशनशिप के लिए और काफ़ी जल्दी सारी चीज़ें हो गई, यानी कि उन्होंने या फिर आपने किसी एक दूसरे को प्रपोज़ कर दिया हो और फिर प्रैक्टिकली सोचने की वजह से, लॉजिकली सोचने की वजह से अपने जो अपने दिल पे चोटें आई थी और जो टाइम आपको चाहिए था उस उस पहले रिलेशनशिप से निकलकर दूसरे रिलेशनशिप में जाने के लिए जो एक ट्रांजिशन की ज़रूरत आपको थी, उस ट्रांजिशन को आप नहीं अपनी लाइफ में ले आ पाए। दूस, दूसरे रिलेशनशिप में दिखाई दे रहा है कि आप आपको बहुत जल्दबाजी में आना पड़ा या फिर उनको बहुत जल्दबाजी में आना पड़ा। सो ये चीज़ जो है वो प्रोमिनेंटली दिखाई दे रही है। दो सिमिलर कार्ड्स आए हैं आपके लिए, तो ये तो श्योर शॉट दिखाई दे रहा है कि आपका एक फेज़ जो था एक दूसरे के साथ आ, वो आ, मतलब जो जान पहचान होने की, हो सकता है कि आप इंसान इस इंसान को पहले से ही जानते थे, आपके दोस्त हो सकते हैं दोस्त हो सकते हैं ये पहले से, या फिर कॉमन फ्रेंड्स के थ्रू आप मिले हुए हो, या फिर आप बचपन से इस इंसान को जानते हो, फैमिली फ्रेंड हो इस ये इंसान आपके लिए, ये जानते थे आपके पास्ट रिलेशनशिप के बारे में। हो सकता है अगेन ये जनरल रीडिंग है, सारी चीज़ें रेजोनेट होंगी ऐसे नहीं, बट दिखाई देता है कि रिलेशनशिप जो स्टार्ट हुआ आपका इस इंसान के साथ वो एक बहुत रॉन्ग टाइम पे स्टार्ट हुआ है, या तो फिर आप पुराने वुंड्स से अभी तक हील नहीं हुए थे, या फिर वो उनकी पुरानी चीज़ों को पीछे छोड़कर आगे बढ़ने के लिए अभी तैयार नहीं थे, पर सिचुएशन की वजह से, या तो फिर आपने सोचा होगा कि ये इंसान सही है मेरे लिए और अभी अगर मैं हील करने के लिए टाइम मांग लूँ इनसे तो ये इंसान मुझसे दूर हो जाएंगे, या फिर ये वो सोच रहे थे, ये भी हो सकता है। सो इन दोनों में से कोई एक चीज़ हुई है। रिलेशनशिप जिस पॉइंट पे स्टार्ट हुआ है वो टाइम उस रिलेशनशिप को स्टार्ट होने का नहीं था, वो हीलिंग का पीरियड था, उस वक्त ये रिलेशनशिप शुरू हुआ है, इस ऐसा लग रहा है। उसी वजह से अभी वो रिलेशनशिप और हीलिंग का टाइम कंबाइन होने की वजह से आपका रिलेशनशिप में आपके स्टेबिलिटी नज़र नहीं आ रही है, स्टेबल uh, नहीं है आप, कहीं ना कहीं अभी तक <coughs> हील हो रहे हैं आप अपने पिछले रिलेशनशिप को लेकर, या फिर किसी प्रॉब्लम से आप अगर गुजरे हो पास्ट में, उस प्रॉब्लम को लेकर अभी तक आप डील कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं डिस्कम्फर्ट है रिलेशनशिप में, अच्छी तरह से प्रॉपर बातें नहीं होती है एक दूसरे के साथ। अभी अगर झगड़ा भी हो गया हो तो भी यही इसी बात पे होता है कि मैं रेडी नहीं थी, रेडी नहीं था या नहीं थी इस रिलेशनशिप के लिए, और ये सारी चीज़ें हो गई है। You are are demanding too much, आप बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहे हैं मुझसे, उतना मैं नहीं दे पा रहा हूँ, इस नहीं दे पा रही हूँ या फिर नहीं दे पा रहा हूँ इस रिलेशनशिप में, इसी वजह से या फिर या तो झगड़े हो रहे हैं, क्योंकि आ, <clears throat> जिसके साथ भी जो पास्ट रिलेशनशिप का प्रॉब्लम रहा हो उसने अभी तक वो हीलिंग पीरियड को अपनी लाइफ में नहीं जिया है। तो जाहिर सी बात है कि वो हीलिंग पीरियड जो हीलिंग ना होने की वजह से अभी तक वो ज़ख्म वैसे के वैसे हैं और वो इस रिलेशनशिप में भी प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। तो डिस्कम्फर्ट दिखाई दे रहा है। साथ ही अभी ऐसा लग रहा है कि आप, हो सकता है किसी किसी के लिए ये रेजोनेट हो, किसी के लिए ना हो, बट ऐसा लगता है कि आप अभी नो कॉन्टैक्ट जोन में हो, एक दूसरे से बात नहीं हो रही है उतनी अच्छी से, अगर बात हो भी रही है तो झगड़े हो रहे हैं। पर ऐसा भी है इस रिलेशनशिप में प्रेजेंट के वक्त में दिखाई दे रहा है कि आप दोनों एक दूसरे के बिना जी नहीं पा रहे हो, आप दोनों को एक दूसरे की आदत हो गई है। आप आ, बात तो करते हो, नो कॉन्टैक्ट भी अगर है तो आ, दोनों की तरफ से आप दोनों एक दूसरे को बहुत मिस कर रहे हो, बहुत चाहते हो कि सारी चीज़ें ठीक से हो जाए और एक अच्छी लाइफ स्टार्ट हो जाए। और अगर आप नो कांटेक्ट में भी नहीं हो, अगर बात भी हो रही है आपकी और झगड़े भी हो रहे हैं कॉन्स्टेंटली आपके एक दूसरे के साथ, बट एटलीस्ट आप बात करना चाहते हो, दोनों में से कोई एक या फिर बारी बारी से एक दूसरे को आप कांटेक्ट कर रहे हैं, सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, भले ही वो झगड़े में ही क्यों ना एंड हो जाए कॉन्वर्जेशन, पर आप कोशिश कर रहे हैं कि बात हो और आप भी और वो भी कि सॉल्व हो जाए। तो एक पॉजिटिव इफ़ेक्ट, एक पॉजिटिव चांस दिखाई दे रहा है इस रिलेशनशिप में। फ्यूचर में दिखाई दे रहा है कि आप एक दूसरे की स्ट्रेंथ बनेंगे, आप एक दूसरे के लिए एक दूसरे का इतना प्यार है आप दोनों का, भले ही ये रिलेशनशिप बहुत जल्दबाजी में शुरू हो गई हो, पर ये रिलेशनशिप जो है सोलमेट की रिलेशनशिप दिखाई दे रही है। दोनों एक साथ रहेंगे, हो सकता है शादी हो, हो सकता है फैमिली स्टार्ट करे। आपको किंग ऑफ हार्ट्स भी आया है, आप हो सकता है कि एक फैमिली स्टार्ट करें, अपनी एक अच्छी ज़िंदगी जिए आगे जाके अपनी लाइफ में। नाइन ऑफ कप्स आया है। ये इंसान ऐसे इंसान हैं जो आपके लिए आप जो चाहते हैं वो करेंगे, आपकी जो इच्छा है वो सारी इच्छाएं वो पूरी करेंगे। आप जो एक आपके पार्टनर में जो सारी चीज़ें एक्सपेक्ट करते हैं कि मेरा पार्टनर जो है लाइफ में ऐसा हो, उसमें ये सारे क्वालिटीज़ हो, ये सारी चीज़ें इस ये पार्टनर आपको फुलफ़िल करेंगे, ये पार्टनर आपको देंगे, ऐसा दिखाई दे रहा है। तो ये कनेक्शन काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, एकदम परफेक्ट है और इस रिलेशनशिप को लेकर आप आगे बढ़ सकते हैं। इस रिलेशनशिप के साथ आप ज़रूर, अगर आप ये सवाल पूछ रहे हैं कि फ्यूचर कैसा है हमारा, तो बिल्कुल अच्छा फ्यूचर है। चांसेस है कि आप उनके साथ अपनी फैमिली स्टार्ट करें, बच्चे बच्चे हों आपके, छोटा घर हो आपका, साथ ही सब कुछ जो आप चाहते हैं अपने पार्टनर से, अपने हस्बैंड या फिर अपने वाइफ से जो आप चीज़ें एक्सपेक्ट करते हैं वो सारी चीज़ें ये आपको प्रोवाइड करेंगे। तो ये था रीडिंग जिन्होंने AMAZONITE चूज़ किया था। अगर आपको ये रेजोनेट नहीं हुआ है, आप Personal Reading चाहते हैं तो Personal Reading की सारी डिटेल्स, मेरे चार्जेस, मुझे कांटेक्ट कैसे करना है, वो सारी चीज़ें मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, ज़रूर एक बार जाके चेकआउट कीजिए। साथ ही मेरे वीडियो को Like कीजिए अगर आप रेजोनेट हुए हैं, जाके कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि आपको ने आपने कौन सी पाइल पिकअप की थी, आपको रेजोनेट हुई या नहीं। और साथ ही अगर आपके पास कोई वीडियो के सजेशंस हो मेरे लिए तो वो भी आप नीचे कमेंट बॉक्स में डालिए, मैं ज़रूर पढ़ूंगी और मैं ज़रूर उस पर वीडियो बनाऊंगी। चैनल को Subscribe कीजिए, बेल आइकॉन को भी प्रेस कीजिए ताकि आप मैं जब नेक्स्ट वीडियो डालूँ तो वो वीडियो आप मिस ना करें। Thank you so much for watching this video guys. I'll see you in my next video. Till then, bye bye. Enjoy. देखते हैं जिन्होंने HEMATITE चूज़ किया था, पाइल नंबर टू, देखते हैं आपके लिए क्या रीडिंग आ रही है। आपके पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर के बारे में जानते हैं in your love life. Cards मैंने ऑलरेडी शफल करके रखे थे। Eight of Pentacles, Six of Swords, Seven of Swords, okay, Ace of, oh four cards आए हैं इसको मुझे। जब मैंने फ्यूचर के बारे में एक्सप्लेनेशन मांगा था तो मुझे दो कार्ड्स आए थे। ओके, सो एक एक्स्ट्रा कार्ड आया है आपके लिए, which is a really good sign.
यूनिवर्स आपको थोड़ी और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देना चाहता है इस सिचुएशन uh, के बारे में, which is really very good. Start करते हैं आपकी रीडिंग के साथ। अगर पास्ट की बात करें तो हो सकता है कि आप इस इंसान को आ, किसी पार्टी में मिले हो, किसी गैदरिंग में मिले हो, आ, किसी कॉमन फ्रेंड ने आपको इंट्रोड्यूस कराया हो, या फिर कलीग हो आपके, यानी कि ऐसे ग्रुप में आप मिले हो इस इंसान से, ऐसा हो सकता है। अगर ये रेजोनेट नहीं हो रहा है फिर भी इट्स ओके, क्योंकि आगे भी मैं एक पॉइंट बोलूँगी जो शायद आपको रेजोनेट हो इस इस कार्ड से related. So don't shuffle, don't change the pile yet, देखते हैं आगे क्या होता है। सो, साथ ही दिखाई देता है कि तो जैसे मैं बोल रही थी, ऐसे किसी शादी में हो सकता है, किसी फैमिली गैदरिंग में हो सकता है, किसी गेट टुगेदर में हो सकता है, या फिर ऑफिस की किसी पार्टी में हो सकता है, जहाँ पे बहुत सारे लोग हो, ऐसे आप एक दूसरे से मिले हो और थ्रू थ्रू कॉमन फ्रेंड्स हो सकता है। तो ऐसे मुलाकात हुई है आपकी, आप एक दूसरे से उस तरह से कनेक्ट कर गए हो जहाँ पे बहुत सारे लोग ऑलरेडी मौजूद थे। आ, साथ ही दिखाई देता है कि इस इंसान ने हो सकता है कि आप आप काफ़ी इंडिपेंडेंट रहे हैं इस रिलेशनशिप से पहले, आप अपने चॉइसेस ले सकते थे, आप अपनी अपने अपना स्टैंड ले सकते थे, आप काफ़ी इंडिपेंडेंट रहे हैं, काफ़ी डिसीजन मेकिंग के वक्त आप अथॉरिटेटिव रहे हैं। पर इस रिलेशनशिप में दिखाई दे रहा है कि आप इस रिलेशनशिप की वजह से काफ़ी सारे डिसीजंस आपको उनके हिसाब से लेने पड़ते हैं, या फिर या तो वो अचानक से आपकी लाइफ में आके आपके डिसीजंस जो है वो चेंज कर देते हैं, या फिर उनके हिसाब से आपको अपने डिसीजंस चेंज करने पड़ते हैं। इनमें से कोई एक पॉइंट हो सकता है जो भी आपको रेजोनेट हो रहा है वो पॉइंट आप उठा सकते हैं। दिखाई दे रहा है कि पास्ट में या फिर आप, या तो हो सकता है कि आपने इनको चीट किया था या फिर इन्होंने आपको चीट किया था, और अभी के फ़िलहाल का जो प्रेजेंट प्रेजेंट आपका दिखाई दे रहा है वो दिखाई दे रहा है कि काफ़ी हार्ट ब्रोकन है आप, काफ़ी दर्द है आपको, और ये रिलेशनशिप जो है वो डाउन साउथ जा रही है, यानी कि वो नीचे की तरफ घसीट रही है, अच्छी रिलेशन नहीं रही है जैसे पहले थी, जैसे पहले कनेक्शन था वैसा नहीं दिखाई दे रहा है। अगर मैं सिंपल वर्ड्स में बताने जाऊँ तो ये एक टॉक्सिक रिलेशनशिप बन गया है आपकी लाइफ में कि आप इसको निभा भी नहीं पा रहे हैं और छोड़ भी नहीं पा रहे हैं। तो एक तरह का पॉइजनस टॉक्सिक टॉक्सिक रिलेशनशिप ये दिखाई दे रहा है। हो सकता है कि पास्ट में आपसे कई बातें छुपाई गई हों उस उन आपके पार्टनर के बारे में या फिर आपके रिलेशनशिप के बारे में, या फिर उन्होंने चीट किया हो, या फिर अगेन वाइस वर्सा आपने कुछ बातें इन, इनसे छुपाई हो या फिर आपने उन पे चीट किया हो। दोनों चीज़ों में मैं ओपन रखना चाहती हूँ क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। आ, ये आपको इस इन दोनों में से कौन सा पॉइंट रेजोनेट हो रहा है वो पॉइंट आप उठा सकते हैं। फ़िलहाल के टाइम में प्रेजेंट में दिखाई दे रहा है कि आप काफ़ी हार्ट ब्रेक से गुजर रहे हैं, प्रॉब्लम्स क्रिएट हो गए हैं इस रिलेशनशिप की वजह से आपकी लाइफ में, दर्द है, डिप्रेशन है, सोच रहे हैं आप काफ़ी ज़्यादा इस इंसान के बारे में। साथ ही सिचुएशन जो है ख़राब होती जा रही है इस रिलेशनशिप को लेकर। हो सकता है कि आप कांटेक्ट में नहीं हैं, अगर कांटेक्ट में भी है तो बहुत गंदे झगड़े हो जाते हैं और झगड़ा होने की वजह से पूरा बाकी का दिन भी ख़राब हो जाता है। उसकी वजह से ना आप काम पे फोकस कर पा रहे हैं, ना अपनी फैमिली पे फोकस कर पा रहे हैं, ना अपने आप पे पर्सनल आपको आपकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं ना आप उन पे फोकस कर पा रहे हैं। सिचुएशन प्रेजेंट में ही कुछ दिनों में चेंज होती हुई नज़र आ रही है। ये एकदम फ्यूचर की बात नहीं कर रही हूँ मैं, कुछ ही दिनों में आपकी सिचुएशन में बदलाव आता नज़र आ रहा है, पर इस रिलेशनशिप को लेकर नहीं मैं बोलूँगी, आपके पर्सनल लाइफ को लेकर बदलाव आएगा। शायद आप इस हार्ट ब्रेक से ओवरकम करेंगे। अगर इस रिलेशनशिप के फ्यूचर के बारे में आप पूछ रहे हैं तो मैं ज़रूर कहूँगी कि ये रिलेशनशिप टॉक्सिक रिलेशनशिप है, इसका एंड होना अभी इस वक्त के लिए सही है आपकी लाइफ में। अगर आप ये कंटिन्यू करेंगे तो आप दिखाई देता है कि ट्रैप्ड फील करेंगे कहीं ना कहीं, आप इस रिलेशन रिलेशनशिप में फंसे हुए होंगे। आपको बाहर निकलने का, अगर आप और ज़्यादा अंदर जाएंगे तो आपको बाहर निकलने का चांस नहीं है इस रिलेशनशिप से। ये रिलेशनशिप आपकी लाइफ ख़राब कर सकती है, आपकी लाइफ के लिए ये थोड़ी टॉक्सिक हो सकती है, थोड़ी आपकी लाइफ के लिए अच्छी नहीं हो सकती है ये रिलेशनशिप। अगर आप इस रिलेशनशिप को छोड़कर आगे बढ़ते हैं तो आपकी लाइफ में दिखाई दे रहा है कि आप वर्क पे कंसंट्रेट करेंगे जो आप कर नहीं पा रहे थे for a really long time. तो आप अपने काम पे फोकस कर पाएंगे, अपने आप पे फोकस कर पाएंगे, अपनी फैमिली पे फोकस कर पाएंगे, अच्छी चीज़ें अपनी लाइफ में अट्रैक्ट होंगी। वर्क में भी आपको काफ़ी तरक्की नज़र आ रही है। अगर आप, क्योंकि पेंटाकल कार्ड्स है दोनों, तो वर्क से रिलेटेड मैं ज़्यादा बात करूँगी। आपको दिखाई देता है कि आ, हो सकता है आपको प्रमोशन मिले या फिर आप जॉब ऐसा आपके लाइफ में आए या फिर वर्क ऐसा, वर्क रिलेटेड या फिर करियर रिलेटेड ऐसी अपॉर्चुनिटी आपकी लाइफ में आए जो आपकी लाइफ बदल दे, जो फाइनेंशियल कंडीशन आपकी अभी चल रही है उसको बदल दे, उसको बेटर बना दे। साथ ही दिखाई देता है कि कोई अच्छा लव, अच्छा पार्टनर आपकी लाइफ में आता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि एस ऑफ हार्ट्स भी आया है आपके लिए। सो, um, आपको आपके लाइफ में एक नया कोई इंसान, कोई आपको अच्छा प्यार करने वाला एक नया लव इंटरेस्ट आपकी लाइफ में आता नज़र आ रहा है इन द फ्यूचर, अगर आप इस टॉक्सिक रिलेशनशिप को पीछे छोड़ रहे हैं। राशियों के बारे में अगर बात करूं तो काफ़ी सारे सोर्स कार्ड्स नज़र आ रहे हैं। जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस हो सकता है, अगर नहीं है then it is all right. Pentacles भी है काफ़ी सारे, तो टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन भी हो सकता है, आप या फिर वो, आप में से किसी का ये राशि हो सकता है। अगेन uh, अगर नहीं है तो नो प्रॉब्लम, रेजोनेट नहीं हो रहा है then it is okay. So ये था रीडिंग जिन्होंने HEMATITE चूज़ किया था। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। Like कीजिए अगर आप रेजोनेट हुए हो इन पाइल्स से। नीचे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करके मुझे बताइए कि आपने कौन सा पाइल चूज़ किया था और um, आप और किस तरह के वीडियोस देखना चाहेंगे, अगर आपके पास कोई वीडियो सजेशन हो तो वो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिए। Uh, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले जब मैं नेक्स्ट वीडियो डालूँ और आप वो मिस ना करें। Thank you so much for watching this video guys. I will see you in my next video. Till then bye bye, enjoy. Pile number three पे आए हैं हम लोग, जिन्होंने TIGER'S EYE चूज़ किया था। देखते हैं आपके लिए क्या रीडिंग आ रही है। आपका पास्ट, प्रेजेंट और future love रिलेटेड क्या है। Four of wands, high priestess, knight of swords, world, two of pentacles, eight of wands, six of swords, king of swords, three of pentacles. Okay, so past के बारे में अगर आपके रिलेशनशिप की बात करें तो हो ऐसा दिखाई दे रहा है कि काफ़ी सारी चीज़ें जो है क्विकली हो गई। ये इंसान आपकी लाइफ में क्विकली आ गया, इन्होंने आ, मतलब आपका प्यार जो है वो पहले दोस्ती नहीं था ऐसा नज़र आ रहा है। अगर आपने रेज, आपको रेजोनेट नहीं हो रहा है ये रीडिंग तो आप पाइल शिफ्ट कर सकते हैं, दूसरे पाइल के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। बट दिखाई देता है कि ये आपकी जो है दोस्ती वो प्यार में बदल गई है, ऐसा नहीं दिखाई दे रहा है मुझे। ये आप इंसान आपके लाइफ में अचानक से आ गए हैं, इन्होंने अचानक से आपको प्रपोज कर दिया है, अचानक आप लोग प्यार में आ, प्यार हो गया है आपको, अचानक आपने रिलेशनशिप में आने का सोच लिया है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो एक शिफ्ट में, एक स्पीड में हुई हैं आपके साथ। आ, हो सकता है कि आप किसी कॉमन फ्रेंड थ्रू मिले हो या फिर किसी कॉमन इवेंट पे आप गए हो उसमें मिले हो, आ, पर या फिर ऑनलाइन भी हो सकता है। ये भी एक आ, इस तरह का भी कार्ड दिखाई दे रहा है मुझे। सो द पॉइंट इज़ कि काफ़ी क्विकली चीज़ें हुई हैं, आपको रियलाइज़ होने से पहले आप you had fallen in love with this person और आप रिलेशनशिप में आ गए थे, तो आपको पता होने से पहले काफ़ी ज़्यादा चीज़ें चीज़ें क्विकली हो गई हैं। आपका रिलेशनशिप जो था वो फ्लूक में एकदम से ये इंसान आपके सामने आ गया, एकदम आपको इससे प्यार हो गया, फिर आप रिलेशनशिप में आ गए, तो काफ़ी स्पीडी चीज़ें हुई हैं, बहुत ही ज़्यादा स्पीड में हो गई हैं चीज़ें, फास्ट हो गई हैं चीज़ें, सोचने का मौका नहीं मिला है। और अगर आप अभी भी इस रिलेशनशिप की बात करें तो आप सोचते हैं कि यार ये किस तरह से ये इंसान मेरी लाइफ में आ गया और कैसे मेरी लाइफ चेंज हो गई, या फिर कैसे मेरी लाइफ बेटर बना दी इस इंसान ने, या फिर जो अभी आप आपकी पोजीशन है लाइफ में वो कैसे आपने अचीव की है इस इंसान के साथ, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा क्विकली सारी चीज़ें हो गई। रिलेशनशिप में आने से पहले हो सकता है कि सिर्फ दो तीन महीने ही आप एक दूसरे को जानते हो और आपने डिसीजन लिया हो रिलेशनशिप में आने का, या फिर अगर आप इस इंसान को बहुत टाइम से जानते भी हैं, एक दोस्ती नहीं थी, एक कंफर्ट नहीं था, एक एक दिन ऐसे ही इन्होंने आप ये आपसे मिले या फिर इन्होंने आपको टेक्स्ट किया और आप आपकी अच्छे से बात हुई, एक बहुत लंबी बात हुई और फिर आपको लगा कि ये इंसान मेरे लिए एक अच्छा पार्टनर बन सकता है और उनको भी यही फीलिंग आई और आपने या फिर उन्होंने प्रपोज़ कर दिया और आप दोनों रिलेशनशिप में आ गए हैं। सो, ये सीन दिखाई दे रहा है आपका in the past. In present दिखाई दे रहा है कि हो सकता है कि आपकी आपका या तो इनसे झगड़ा हो गया हो या फिर थोड़ी अनबन हो गई हो या फिर रिलेशनशिप में थोड़े अप्स एंड डाउन्स हो रहे हैं इस वक्त। तो आप अभी इनको लेकर question मार्क है आपके दिल में, question मार्क है आपके दिमाग में कि इस इंसान के साथ में रिलेशनशिप कंटिन्यू करना चाहिए या नहीं। तो ये सवाल आप अपने आप से पूछ रहे हैं बार बार, ऐसा दिखाई दे रहा है। डुअलिटी में है कहीं ना कहीं आप, हाई प्रीस्टेस और टू ऑफ पेंटाकल्स दोनों एक साथ आना, यानी कि आप सोच रहे हैं कि कहीं ये इंसान मुझसे झूठ तो नहीं बोल रहा है, कहीं ये मुझे मुझसे कुछ चीज़ें छुपा तो नहीं रहा है, कहीं अब मतलब आप बहुत प्यार से हटकर जाकर मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट करा रहे हैं अपने दिल में, मिसअंडरस्टैंडिंग्स पाल रहे हैं आप, ट्रस्ट नहीं कर रहे इस इंसान को कम्प्लीटली, ऐसा दिखाई दे रहा है। बट ऐसा अगर ये आगे के कार्ड्स देखूं तो मुझे ऐसा नहीं लगता है कि वो आपसे कुछ छुपा रहे हैं। ये कहीं आपके दिमाग की उपज नज़र आ रही है मुझे, आपके दिमाग की सोच नज़र नज़र आ रही है मुझे। इन द फ्यूचर, अगर फ्यूचर की बात करें तो फ्यूचर बहुत ही अच्छा दिखाई दे रहा है आप दोनों की। हो सकता है कि शादी भी हो जाए, एंगेजमेंट हो जाए, शादी हो जाए, फैमिली बने आप दोनों की। आप दोनों का रैपो काफ़ी अच्छा है, केमिस्ट्री का काफ़ी अच्छी है। हो सकता है कि ये इंसान आपका ट्विन फ्लेम सोलमेट में से कोई एक हो। बहुत अच्छी बॉन्डिंग है आप एक आप आपकी एक दूसरे से कनेक्शन है एक स्ट्रॉन्ग आपका एक दूसरे के साथ। साथ ही आपकी लाइफ आपके फ्यूचर में इनके साथ ही है और इनके साथ काफ़ी बदलती नज़र आ रही है। यानी कि अभी जैसे आप डाउट में है कि इस इंसान को मैं क्या करूं, तो ये डाउट जो है आपका फ्यूचर में क्लियर होता नज़र आ रहा है। तो आपको अपॉर्चुनिटी भी मिलेगी इस इंसान को अच्छी तरह से जानने की, समझने की, और फिर आप डिसीजन ले सकेंगे। पर वो अपॉर्चुनिटी आपकी लाइफ में खुद आती हुई नज़र आ रही है। आप ज़्यादा स्ट्रेस मत कीजिए, आप ज़्यादा सोचिए मत इस सिचुएशन के बारे में। ज़रूर मैं कहूँगी कि फोर ऑफ वॉन्ड्स है तो ये काफ़ी अच्छा रिलेशनशिप है, वर्ल्ड है, ट्विन फ्लेम या सोलमेट को में से कोई एक रिलेशनशिप हो सकता है। काफ़ी ज़्यादा डीप कनेक्शन है, ये अलग लेवल का कनेक्शन है, तो इसको अपने लाइफ से जाने मत दीजिए। सिचुएशंस uh, अगर बुरे हैं अभी आपके लाइफ में, थोड़ी अनबन है, थोड़े मिसअंडरस्टैंडिंग्स है, तो क्लियर करने की कोशिश कीजिए। वो भी इन मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्लियर होते हुए फ्यूचर में नज़र आ रहे हैं। तो don't rush into decision, time लीजिए, थोड़ा वेट कीजिए, सोचिए इस इन सारे सिचुएशंस के बारे में, और ये इंसान आपके लिए काफ़ी फ्रूटफुल, काफ़ी अच्छा लाभदायी नज़र आ रहा है। So stick with it. So ये था रीडिंग जिन्होंने TIGER'S EYE चूज़ किया था। आई होप कि आप इस वीडियो के साथ रेजोनेट हुए हों, इस पाइल के साथ रेजोनेट हुए हों। अगर आप रेजोनेट हुए हैं तो Like कीजिए इस वीडियो को, साथ ही कमेंट बॉक्स में जाकर मुझे बताइए कि आपने कौन से पाइल चूज़ की थी, आपको रेजोनेट हुई या नहीं। और मुझे वीडियो सजेशंस भी अगर आपके पास हो तो बताइए कि मैं कौन से टॉपिक पे वीडियो बनाऊं। साथ ही मेरे चैनल को Subscribe कीजिए, बेल आइकॉन को भी प्रेस कीजिए ताकि मैं जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन आए और आप वो वीडियो मिस ना करें। Thank you so much for watching this video guys. I see you in my next video. Till then bye bye, enjoy. बात करते हैं जिन्होंने पाइल नंबर फोर चूज़ किया था HOWLITE, देखते हैं उनकी पास्ट, प्रेजेंट और future love लाइफ क्या है आपके पार्टनर के साथ। कार्ड्स मैंने ऑलरेडी शफल करके रखे थे। लवर्स आया है, वर्ल्ड आया है, व्हील ऑफ फॉर्चून आया है, लॉर्ड ऑफ मेजर आर्कानास, टेम्परेंस आया है, फाइव ऑफ पेंटाकल्स है, टू ऑफ कप्स है, ten of hearts, three of clubs, two of spades. Okay, start करते हैं आपके पास्ट से, देखते हैं कि आपके पास्ट में आ, क्या नज़र आ रहा है। ये इंसान आपकी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा चेंज ले आया है, ऐसा दिखाई दे रहा है। आपकी लाइफ ऐसे नहीं थी, आपकी लाइफ बहुत केओस थी या तो फिर काफ़ी सिंपल थी, बोरिंग थी, और इस इंसान ने एक्साइटमेंट दी है आपकी लाइफ में। काफ़ी चेंजेस लाए हैं आपकी लाइफ में। अगेन मैं बोलूँगी कि ये मेजर आर्कानास काफ़ी ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं, तो ये इंसान आपकी लाइफ में आना बनता है, ये रिलेशनशिप आपकी लाइफ में होना ज़रूरी था और ये सेट इन स्टोन दिखाई दे रहा है मुझे। ये होना ज़रूरी था, ये होना आप टाल नहीं सकते थे। सो um, so ऐसा ये रिलेशनशिप मुझे दिखाई दे रहा है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप दिखाई दे रहा है। पास्ट में uh, दिखाई देता है कि इस इंसान ने काफ़ी ज़्यादा चेंजेस लाए हैं आपकी लाइफ में। काफ़ी हो सकता है कि आप काफ़ी डिप्रेशन से गुजर रहे थे, काफ़ी सारी सिचुएशंस इस रीडिंग से मैं निकाल सकती हूँ। जैसे कि आप बहुत डिप्रेशन में थे, आपका बहुत ही पिछ, हो सकता है कि पिछले कुछ लाइफ के इवेंट्स की वजह से आप ठीक से आ, सोच नहीं रहे थे, आप अपनी केयर नहीं कर रहे थे, पर इस इंसान ने आके आपके दिल में प्यार जगाया है, आपको वापस से जीना सिखाया है। या फिर ऐसा हो सकता है कि आपकी लाइफ बहुत ज़्यादा बोरिंग थी, कुछ एक्साइटमेंट ही नहीं थी, आ, कुछ हैपनिंग नहीं होता था, एक ही तरह से जिए जा रहे थे आप, पर इस इंसान ने आपकी लाइफ में कुछ अलग लाया है, कुछ स्पाइस लाया है और आप अब अपनी लाइफ को एंजॉय करना सीखे हैं इस इंसान की वजह से। आ, साथ ही पास्ट में हो सकता है कि इस इंसान ने आपको काफ़ी बार प्रपोज़ किया हो और आपने फाइनली एक दो चार बार हो जाने के बाद आपने सोचा कि चलो इस इंसान को ट्राई करके देखते हैं, इसको हाँ बोल के देखते हैं कि क्या डिफरेंस आता है। या फिर आपने इस इंसान को काफ़ी टाइम से प्रपोज किया था और इस इंसान ने आपको एक मौका दिया है। दोनों में से कोई एक सिचुएशन हो सकती है। जनरल रीडिंग है, आ, मैं ज़्यादा डीप में नहीं जा, नहीं जा सकती हूँ। अगर आप Personal Reading चाहते हैं तो उसकी सारी डिटेल्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी हैं, चार्जेस भी मैंने दे रखे हैं, तो आप ज़रूर एक बार वो चेकआउट कर लीजिए। सो, um, और एक सिचुएशन इसमें से निकलती है कि आप इस रिलेशनशिप में थोड़े से ड्युअलिटी में थे जब ये रिलेशनशिप शुरू हुई, आप श्योर नहीं थे कि आप ये रिलेशनशिप निभा पाएंगे या फिर ये रिलेशनशिप आपके लिए सही है, पर आगे जाके आपको ये रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आ गया, आप इस इंसान को जेन्युइनली पसंद करने लगे, ये भी हो सकता है। इन दोनों में से कोई एक सिचुएशन हो सकती है। प्रेजेंट में दिखाई दे रहा है कि ये इंसान आपको बहुत खुशी देते हैं, ये इंसान आपको जीना, क्योंकि उन्होंने जीना सिखाया है आपको इन योर पास्ट। आप अभी इनके अगर नो कॉन्टैक्ट जोन में भी अगर आप हैं, क्योंकि लग रहा है कि आपके रिलेशनशिप में अभी थोड़ी सी अनबन चल रही है, बिकॉज फाइव ऑफ पेंटाकल्स आया है, थोड़ा ग्रीफ का कार्ड आया है, थोड़ा सैडनेस का कार्ड आया है, तो रिलेशनशिप में थोड़ी सी अनबन दिखाई दे रही है, थोड़े प्रॉब्लम्स दिखाई दे रहे हैं, बट फिर भी आप उनको मिस करते हैं, वो आपको मिस करते हैं, तो दोनों का एक कनेक्शन अभी भी है। आ, साथ ही अभी अगर आप आ, क्या करूँ इस सिचुएशन को लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर अगर आप सवाल पूछ रहे हैं, तो यूनिवर्स की तरफ से आपको मैसेज आया कि आपको रुकना है, अभी आप कोई जल्दबाजी में डिसीजन मत लीजिए। वेट का कार्ड आया है आपके लिए, पेशेंस दिखाइए, थोड़ा सा वेट कीजिए, क्योंकि ये रिलेशनशिप का जो फ्यूचर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। ये आपके जो हैं सोलमेट है, ये एक अलग लेवल का कनेक्शन है आपका इनके साथ, और ये आपकी लाइफ बहुत हद तक बैलेंस कर सकते हैं। जो इम्बैलेंस आपकी लाइफ में अभी है, दिखाई देता है कि आप अपने लाइफ, फैमिली लाइफ पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं, पर्सनल लाइफ पे लाइफ पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं और इनको भी अच्छी तरह से टाइम नहीं दे पा रहे हैं, पर फ्यूचर में दिखाई देता है कि आप इनको टाइम भी दे पाएंगे, अपनी फैमिली लाइफ भी हैंडल कर पाएंगे, अपनी वर्क लाइफ भी हैंडल कर पाएंगे। साथ ही आपकी फैमिली भी जो है इनको अपने आपके फैमिली में इंक्लूड करने के लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट नहीं करेगी, ऐसा दिखाई देता है। वो आपके रिलेशनशिप को एक्सेप्ट कर लेंगे, आपको आशीर्वाद दे देंगे इस रिलेशनशिप के लिए, आपकी शादी भी करा सकते हैं इस इंसान के साथ। तो इस तरह का रिलेशनशिप है ये। आगे जाकर इस रिलेशनशिप का फ्यूचर काफ़ी अच्छा दिखाई दे रहा है। तो अभी जल्दबाज जल्दबाजी में कोई डिसीजन मत लीजिए, थोड़ा सोचिए, थोड़ा रुकिए, आपको सिचुएशन खुद ही आपके सामने खुलती हुई और सॉल्व होती हुई नज़र आएगी।
साथ ही अगर आप Personal Reading चाहते हैं, इससे ज़्यादा आप इन्फॉर्मेशन हासिल करना चाहते हैं तो Personal Reading से आप कर सकते हैं। मैंने सारे डिटेल्स मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, चार्जेस, मेरी फ़ीस भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन की हुई है, ज़रूर देख लीजिएगा। सो ये था रीडिंग जिन्होंने HOWLITE चूज़ किया था। आपको अगर ये वीडियो, वीडियो पसंद आया हो, ये पाइल आपको रेजोनेट हुई हो तो इस वीडियो को Like कीजिए। साथ ही कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, आपने कौन सी पाइल चूज़ की थी। अगर आपके पास कोई वीडियो सजेशंस हो तो ज़रूर वो भी मुझे बताइए, मैं सारे कमेंट्स पढ़ती हूँ और ज़रूर मैं उस वीडियो पे, उस सजेशन पे वीडियो बनाऊँगी। साथ ही मेरे चैनल को Subscribe कीजिए और बेल आइकॉन भी प्रेस कीजिए ताकि आप नोट, आपको नोटिफिकेशन आए जब मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं और आप वो मिस ना करें। Thank you so much for watching this video guys. I'll see you in my next video. Till then, bye bye, enjoy.